नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत anvira education के youtube channel पर, और मैं संपत लेड आप सभी के लिए जो है india gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज को लेके आ चुका हूं। ठीक है, जिसके अंदर हम आज जो है प्रश्न संख्या इक्यासी से जो है आगे कंटिन्यू करेंगे इस सीरीज को। ये जो सीरीज अभी चल रही है जिसको हमने तीन पार्ट्स में कवर किया है, आज हम फाइनली इस पार्ट को क्लियर करेंगे। तो ये जो है हमारी उत्तर वैदिक संस्कृति से संबंधित, वैदिक संस्कृति से संबंधित जो क्वेश्चंस है जितने भी वो सारे हैं। इससे पहले वाले पार्ट्स के अंदर मैंने आपको, इससे पहले वाली जो सीरीज थी उसके अंदर मैंने आपको हड़प्पा सभ्यता से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए थे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। प्रश्न संख्या अस्सी से स्टार्ट कर देते हैं। प्राचीनतम पुराण कौन सा है? प्राचीनतम पुराण कौन सा है? तो मैंने आपको लास्ट वाले वीडियो के अंदर भी बताया था, प्राचीनतम जो पुराण है वो है मत्स्य पुराण। ध्यान रखिए आपको प्रत्येक क्वेश्चन के लिए पांच सेकंड का समय दिया जाएगा, आप चाहें तो उनके आंसर दे सकते हैं। प्रश्न संख्या इक्यासी है, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? सिंधु, सरस्वती, पुरुषनी और शतुद्री। तो अगर आपको इस प्रश्न का उत्तर पता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो देखिए भाई, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? तो प्रश्न इक्यासी के अंदर राइट आंसर होगा आपका बी, सरस्वती नदी को सबसे प्राचीन नदी, सॉरी सबसे पवित्र नदी माना गया है। अगला प्रश्न है, वैदिक समाज की आधारभूत इकाई कौन सी थी? वैदिक समाज की आधारभूत इकाई कौन सी थी? तो देखिए भाई, वैदिक संस्कृत, वैदिक समाज की आधारभूत जो इकाई थी वो कौन सी थी? तो प्रश्न संख्या बयासी के अंदर आपका राइट आंसर होगा ए, कुल या कुटुंब। वैदिक समाज की जो आधारभूत इकाई थी वो थी कुल या कुटुंब। अगला प्रश्न है, ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति में दो सौ पचास सूक्तों की रचना की गई थी। ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति में दो सौ पचास सूक्तों की रचना की गई थी। तो देखिए भाई, प्रश्न संख्या तिरासी का उत्तर आपके सामने। प्रश्न संख्या तिरासी का राइट आंसर होगा आपका ए, इंद्र। ऋग्वैदिक काल के जो उस समय के जो प्रधान देवता थे जिनका नाम था इंद्र, ठीक है, उनकी स्तुति में दो सौ पचास सूक्तों की रचना की गई थी। तो यहां पर आपका जो ए वाला ऑप्शन है वो सही होता है। अगला प्रश्न है चौरासी, किस वेद में सभा को नरिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुल्लंघनीय कहा गया है? किस वेद में सभा को नरिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुल्लंघनीय कहा गया है? ऑप्शन सारा आपके सामने, फटाफट आंसर लिख दीजिए भाई इसका।
तो देखिए प्रश्न संख्या चौरासी का उत्तर, प्रश्न चौरासी के अंदर राइट आंसर होगा आपका डी अथर्ववेद के अंदर। अथर्ववेद में सभा को नरिष्ट अर्थात वाद विवाद या अनुलंघनीय कहा गया है, नरिष्ट, ठीक है, अथर्ववेद में। अगला प्रश्न, किस रचना में नारी को सुरा और पासा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? किस रचना में नारी को सुरा और पासा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? तो देखिए भाई प्रश्न संख्या पिचासी का उत्तर, प्रश्न संख्या पिचासी के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए, मैत्रायणी संहिता में। किसमें? मैत्रायणी संहिता में। मैत्रायणी संहिता में जो है नारी को सुरा और पासा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है 86, उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान जो है प्राप्त था? फटाफट उत्तर जो है कमेंट बॉक्स में लिखे सभी। उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? तो देखिए भाई प्रश्न संख्या छियासी का उत्तर आपके सामने लेके आ रहा हूं, ठीक है। उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? तो प्रश्न संख्या छियासी के अंदर राइट आंसर होगा ए, प्रजापति को। प्रजापति को जो है सर्वोच्च स्थान प्राप्त था उत्तर वैदिक काल में। अगला प्रश्न आपके लिए आ चुका है, सुमेलित करने से संबंधित यहां पर आपको सही कूट का चयन करना है, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने है, ठीक है। यहां पर आपका राजसूय यज्ञ, अश्व अश्वमेघ यज्ञ है, वाजपेयी यज्ञ और अग्निष्टोम यज्ञ दे रखा है। अब ये किससे संबंधित है, इनको अच्छे से आप मैच कीजिए फटाफट। जो भी आंसर लिख रहे हैं जल्दी से लिखिए भाई। अभी तक जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पहली बार चैनल के ऊपर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। तो देखिए भाई प्रश्न संख्या 87 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 87 का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए, एक दो तीन चार, यानी जो राजसूय यज्ञ है, ठीक है, राजसूय यज्ञ जो है वो आपके है संबंधित राजा के सिंहासनारोहण से संबंधित यज्ञ है ये, ठीक है। राजा के सिंहासनारोहण से संबंधित यज्ञ जो होता है वो होता आपके राजसूय यज्ञ। अगला देखो भाई अश्वमेघ यज्ञ, ये दो से संबंधित है, यानी राजनीतिक शक्ति बढ़ाने हेतु किया जाने वाला यज्ञ, राजनीतिक शक्ति को बढ़ाने हेतु किया जाने वाला यज्ञ अश्वमेघ यज्ञ। वाजपेयी यज्ञ क्या है? शौर्य प्रदर्शन व प्रजा के मनोरंजनार्थक किया जाने वाला यज्ञ, ठीक है, ध्यान रखिएगा सभी के सभी।
शौर्य प्रदर्शन व प्रजा के मनोरंजन मन, मनोरंजन अर्थ के लिए किया जाने वाला जो यज्ञ होता है वो होता है वाजपेयी यज्ञ। और अग्निष्टोम यज्ञ जो है वो आपके देवताओं को प्रसन्न करने हेतु अग्नि को पशु बलि दिया जाने वाला एवं सोमरस का पान किया जाने वाला यज्ञ होता है। ठीक है, तो राजसूय यज्ञ राजा के सिंहासन रोहण से संबंधित है। राजनीतिक शक्ति बढ़ाने हेतु अश्वमेध यज्ञ है। शौर्य प्रदर्शन और प्रजा के मनोरंजन के लिए जो है वाजपेयी यज्ञ है। और अग्नि अग्नि को जो है देवताओं को प्रसन्न करना है तो जो अग्नि होती है उसको पशु बलि दी जाती है अग्निष्टोम यज्ञ में। चलो अगले, अगला एक और प्रश्न है जिसमें आपको सुमेलित करने से संबंधित पॉइंट पूछा गए हैं, तो अच्छे से इसको समझिए और इसका आंसर बताइए। सूची एक ऋग्वेद में उल्लेखित नाम है और सूची दो आधुनिक नाम है। तो जल्दी से सभी आंसर कमेंट बॉक्स में लिखें। तो देखिए भाई प्रश्न संख्या 88 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 88 का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए, एक दो तीन चार, इसमें भी यानी पुरुषणी जो है ऋग्वेद में जिसका उल्लेखित नाम था उसका आधुनिक नाम है रावी। ठीक है, तो रावी का आप ये भी मान सकते हो, रावी का दूसरा नाम पुरुषणी भी है। तो पुरुषणी नदी जो है रावी नदी कहलाती है आज के टाइम में। सतुद्री जो है उसको सतलज कहा जाता है, अश्किनी जो है उसको चिनाब कहा जाता है और विपाशा को जो है आपके व्यास भी कहा जाता है। अगेन देखिए पुरुषनी को रावी, सतुद्री को आपके सतलज, अश्किनी को चिनाब और विपाशा को व्यास भी कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो देखिए संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? प्रश्न संख्या 89 का राइट आंसर होगा आपका सी 16। संस्कार जो है कुल कितने हैं भाई, ध्यान रखिएगा 16 जो है संस्कारों की कुल संख्या है। चलिए अगला प्रश्न आपके लिए, प्रश्न संख्या 90 है जिसको आपको अच्छे से जो है करना है मैच। तो यहां पर बताइए ए बी सी डी के अंदर कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। तो देखिए प्रश्न संख्या 90 का उत्तर आपके सामने लेकर आ रहा हूं। प्रश्न संख्या 90 के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए एक दो तीन चार। यानी यहां पर अगर आप अच्छे से देख पाएंगे तो ब्रह्मा विवाह जो है वो आपके समान वर्ण या जाति का विवाह होता है। ब्रह्मा जो विवाह होता है वो समान वर्ण या जाति का विवाह होता है। देव विवाह जो होता है वो आपके पुरोहित का परिश्रमिक से मिले कन्या के साथ विवाह होता है। पुरोहित का परिश्रमिक के साथ, परिश्रमिक में मिले कन्या के साथ विवाह होता है। आर्ष विवाह क्या होता है?
कन्या मूल्य के रूप में एक जोड़ी गाय व बैल चुरा कर किया जाने वाला विवाह। और प्रजापत्य विवाह जो होता है वो बिना दहेज का विवाह कहलाता है। बिना दहेज का विवाह प्रजापत्य विवाह कहलाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने आ चुका है, ठीक है, और यहाँ पर अगेन आपके लिए एक सुमेलित करने वाला प्रश्न का आ चुका है, ठीक है। इधर आपको ए बी सी डी दिया गया, इनको एक दो तीन चार के साथ मैच करना है आपको अच्छे से। जल्दी से बताइए भैया आंसर इसका। गंधर्व विवाह, आसुर विवाह, राक्षस विवाह और पैशाच विवाह। तो देखिए भाई प्रश्न संख्या इक्यानवे का राइट आंसर, प्रश्न इक्यानवे का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए, एक दो तीन चार, ए वाला ऑप्शन सही होता है। तो देखिए यहाँ पर कौन सा है, गंधर्व विवाह जो है वो आपके प्रेम विवाह, आसुर विवाह जो होता है कन्या को खरीद कर किया जाने वाला विवाह क्या होता है आसुर विवाह, राक्षस विवाह क्या होता है पराजित राजा की कन्या, ठीक है, या अपहरण की गई कन्या के साथ विवाह करना, और लास्ट है आपके पैशाच विवाह, सोई हुई अवस्था में कन्या को गुमराह कर या मानसिक रूप से अस्वस्थ कन्या को गुमराह कर उसके साथ किया गया विवाह पैशाच विवाह कहलाता है। चलिए अगला प्रश्न आपके लिए। अगला प्रश्न है तीन ऋण में शामिल नहीं है, इनमें से कौन सा जो है तीन ऋणों में शामिल नहीं किया जाता है? तो देखिए प्रश्न बारानवे का आंसर, प्रश्न बारानवे के अंदर राइट आंसर होगा आपका डी, मातृ ऋण। कौन सा मातृ ऋण जो है वो आपके इन तीन ऋणों में जो है शामिल नहीं माना जाता है। अगला प्रश्न, ऋग्वैदिक काल से संबंधित मृद भांड किस संस्कृति के हैं? ऋग्वैदिक काल के संबंधित मृद भांड किस संस्कृति के हैं? तो देखिए प्रश्न संख्या तिरानवे का उत्तर, प्रश्न तिरानवे के अंदर राइट आंसर होगा आपका ए, गेरुवर्णी मर्द भांड यानी ओसीपी संस्कृति। ऋग्वैदिक काल से संबंधित मर्द भांड जो है वो आपके गेरुवर्णी मृद भांड ओसीपी संस्कृति से संबंधित है। अगला, उत्तर वैदिक काल से संबंधित मृद भांड किस संस्कृति के है? उत्तर वैदिक काल, ऋग्वैदिक का आपको याद हो गया भाई, गेरुवणी मृद भांड ओसीपी संस्कृति। तो अब यहाँ पर उत्तर वैदिक काल से संबंधित मृद भांड किस संस्कृति का है बताइए। तो देखिए प्रश्न संख्या चौरानवे का उत्तर आपके सामने, प्रश्न चौरानवे के अंदर आपका राइट आंसर होगा बी, चित्रित धूसर मृदभांड पीजीडब्ल्यू संस्कृति। ठीक है, ओसीपी यानी गेरुवणी मृदभांड जो है वो ऋग्वैदिक काल में है और उत्तर वैदिक काल के अंदर चित्रित धूसर मृदभांड यानी पीजीडब्ल्यू संस्कृति वाले। अगला प्रश्न आपके लिए है भाई, देखिए इसका आंसर बताएं सभी। हरियाणा प्रांत में चित्रित धूसर मृदभांड यानी पीजीडब्ल्यू स्थल किस स्थान पर हाल में खोजे गए उत्खननों से प्रकाश में आया है? हरियाणा प्रांत में चित्रित धूसर मृदभांड यानी पीजीडब्ल्यू स्थल किस स्थान पर हाल ही में किए गए उत्खननों के कारण जो है प्रकाश में लाया गया है? तो देखिए प्रश्न संख्या पंचानवे का उत्तर प्रश्न पंचानवे के अंदर आपका राइट आंसर होगा बी भगवानपुर। कहां से भाई? भगवानपुर से जो है चित्रित धूसर मृदभांड जो है स्थान मिले हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या पंचानवे के बाद छियानवे, प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाह सूक्त किसमें पाया जाता है? प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला, ठीक है, विवाह सूक्त किसमें पाया जाता है? तो देखिए प्रश्न संख्या छियानवे का उत्तर आपके सामने। प्रश्न छियानवे के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए ऋग्वेद। प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाह सूक्त किसमें पाया जाता है भाई? ऋग्वेद में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद में अगण्य यानी वध योग्य नहीं शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया था? ऋग्वेद में अगण्य शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया था? आंसर जल्दी से जल्दी लिख दीजिए सभी के सभी कमेंट बॉक्स में। तो देखिए ऋग्वेद में अगण्य शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया था? तो प्रश्न संतानवे का जो राइट आंसर होगा संतानवे में वो होगा आपका बी गाय के लिए, ठीक है। ऋग्वेद में जो अगण्य यानी वध योग्य नहीं शब्द का प्रयोग गाय के लिए किया गया था, वध नहीं किया जा सकता। अगला प्रश्न सुमेलित करना है आपको ए बी सी डी को वन टू थ्री फोर के साथ। तो फटाफट आंसर भाई सभी कमेंट बॉक्स में लिखते रहें। संग्रहित, भागदूत, शताया शत्री और अक्षवाप। तो देखिए भाई प्रश्न संख्या अंठानवे का उत्तर आपके सामने। प्रश्न अंठानवे के अंदर आपका राइट आंसर होगा ए एक दो चार तीन, एक दो चार तीन है। अब देखिए क्या है यहाँ पर, जो संग्रहित है वो आपके संबंधित है कोषाध्यक्ष से। बी जो है भागदूत वो आपके किस से संबंधित है? कर संग्रहकर्ता से। सी जो है शता या स्त्री वो आपके प्रतिहारी से संबंधित है। और अक्षवाप जो है वो आपके पासे के खेल में राजा का सहायक माना जाता है। पासे खेल में राजा का सहायक अक्षवाप होता है। शता या क्षत्रिय क्या होता है भाई? प्रतिया राजा प्रसाद का राज सर, शिक्षक। और अगला था भागदूत, तो भागदूत कर संग्रह करता होता है और संग्रहित संग्रहित जो होता है वो कोषाध्यक्ष होता है। अगला प्रश्न है ऋत्र, ठीक है, रित यानी प्राकृतिक संतुलन स्थापित करने के लिए, करने के कारण किस वैदिक देवता को ऋतस्य गोप कहा गया है? रित स्थापित करने के कारण किस देव, वैदिक देवता को ऋतस्य गोप कहा गया है? तो देखिए प्रश्न संख्या निन्यानवे का उत्तर आपके सामने, प्रश्न निन्यानवे का राइट आंसर जो होगा वो होगा आपके बी, कौन सा? वरुण। ठीक है, रित स्थापित करने के कारण किस वैदिक देवता को ऋतस्य गोप कहा गया है? तो ऋतस्य गोप जो है वो आपके वरुण को कहा गया है। तो प्रश्न निन्यानवे में आपका जो है बी वाला ऑप्शन सही होता है। अगला प्रश्न है सौवा, निम्नलिखित में से कौन मूलतः जल या समुद्र का देवता था? निम्नलिखित में से कौन जो है मूलतः जल या समुद्र का देवता माना जाता है? तो देखिए इनमें से कौन मूलतः जल या समुद्र का देवता कहलाता है? तो जल या समुद्र का जो देवता है वो कौन कहलाता है? प्रश्न सौ के अंदर आपका राइट आंसर होगा सी, वरुण। ठीक है, वरुण जो है वो आपके जल या समुद्र का देवता कहलाता है। अगला, तीन क्रमों यानी पगों में तीन लोगों को माप लेने के कारण किसे उपक्रम कहा गया है? तीन क्रमों में तीनों लोक को माप लेने के कारण किसे उपक्रम कहा गया है? तो देखिए प्रश्न संख्या 101 का उत्तर आपके सामने, तीन क्रमों में तीनों लोक को माप लेने के कारण किसे उपक्रम कहा गया है? तो प्रश्न 101 का राइट आंसर होगा आपका डी, विष्णु को। किसको? विष्णु को कहा गया है। अगला प्रश्न है सुमेलित करने से संबंधित, तो फटाफट आंसर बताइए इसका भी। तो देखिए भाई प्रश्न संख्या 102 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न संख्या 102 का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए एक दो तीन चार। ठीक है, ए वाला ऑप्शन यहाँ पर सही होता है 102 के अंदर एक दो तीन चार। कैसे मैच करते हैं? पुष्प सॉरी पुष्ण जो है वो आपके विवाह का देवता है, पुषण जो है विवाह का देवता है, रुद्र जो है वो आपके पशुओं का देवता, किसका? पशुओं का देवता है। गोश या गो जो है, गोश या द्यो, द्योश या ज्यो, द्यो जो है वो आपके जगत के पिता है, द्योश या द्यो। अदिति जो है वो आपके देवों के महान माता है, देवों की महान माता कौन है? अदिति। ठीक है, जगत के पिता कौन है? द्योश या द्यो। पशुओं का देवता कौन है? रुद्र। और विवाह का देवता कौन है? पुष्य। अगला प्रश्न, मनुस्मृति मुख्यतः किससे संबंधित है? मनुस्मृति मुख्यतः किससे संबंधित है? तो देखिए भाई प्रश्न संख्या 103 का उत्तर आपके सामने। ठीक है, प्रश्न संख्या 103 है, मनुस्मृति मुख्यतः किससे संबंधित है? तो मनुस्मृति जो है मुख्यतः आपके समाज व्यवस्था से संबंधित है। मनुस्मृति जो है वो समाज व्यवस्था से संबंधित है। अगला, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी?
तो देखिए भाई इस प्रश्न का उत्तर प्रश्न संख्या 104 का जिन्होंने भी उत्तर दे दिया है, ठीक है। प्रश्न 104, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका बी, विश्वामित्र ने। किसने? विश्वामित्र ने गायत्री मंत्र की रचना की थी। अगला प्रश्न, अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है, अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है, तो अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है बताइए। तो देखिए प्रश्न संख्या 105 आपके सामने, ठीक है, अवेस्ता, अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है, तो अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? प्रश्न संख्या 105 में राइट आंसर होगा आपका बी, ईरान से संबंधित है अवेस्ता और ऋग्वेद। अगला प्रश्न, निम्न में सॉरी अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है, अवेस्ता जो है वो आपके ओनली ईरान से संबंधित है। अगला, निम्न में से कौन सी एक ऋग्वैदिक आर्यों की लाक्षणिक विशेषता नहीं है? निम्न में से कौन सी एक जो है ऋग्वैदिक आर्यों की लाक्षणिक व्यवस्था नहीं है? तो देखिए प्रश्न संख्या 106, ऋग्वैदिक आर्यों की लाक्षणिक विशेषता नहीं है, कौन सी नहीं है? तो प्रश्न 106 का राइट आंसर होगा बी, वे लोहे के उपयोग से परिचित थे। ठीक है, ऋग्वैदिक आर्यों की लाक्षणिक विशेषता क्या नहीं है? वे लोहे के प्रयोग से परिचित नहीं थे, सॉरी परिचित थे। अगला प्रश्न, ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख जो है अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का एक सूचक माना जाता है? तो देखिए भाई ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों का संबंध का सूचक है? तो प्रश्न 107 के अंदर आपका राइट आंसर होगा सी, कुंभा और क्रमु। कुंभा और क्रमु का जो संबंध है वो अफगानिस्तान के साथ है। अगला, धर्म तथा ऋत धर्म तथा ऋत भारत की प्राचीन वैदिक भारत की वैदिक संस्कृति के एक केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको करना है विचार। धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना था। ऋत मूलभूत ऋत जो है मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि और उसमें अंतर्निहित सारे तत्वों के क्रियाकलापों को संचित करता था। तो इसमें कौन से कूट सही है?
तो देखिए प्रश्न 108 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 108 का राइट आंसर होगा आपका सी, एक और दो दोनों सही है। ठीक है, धर्म तथा रीत भारत की प्राचीन वैदिक संस्कृति के केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना था। ठीक है, तो यहाँ पर दोनों सही है। धर्म व्यक्ति के दायित्व एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना करता था और रीत जो है मूलभूत नैतिक विधान तथा विधान था जो सृष्टि और उसमें निहित सारे तत्वों के क्रियाकलापों की संचालित करता था। अगला प्रश्न, आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने किया था? आर्यों का जो आर्कटिक होम आर्कटिक होम सिद्धांत है, आर्यों का आर्कटिक होम सिद्धांत जो है वो किसका पक्ष, इसका पक्ष जो है, इस सिद्धांत का पक्ष किसने लिया था? तो देखिए भाई प्रश्न संख्या 109 का उत्तर आपके सामने, आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया था? तो प्रश्न 109 का राइट आंसर होगा आपका सी, बी जी तिलक। कौन? B G Tilak. B G Tilak ने जो है आर्यों के अंटार्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष लिया था। तो भाई जल्दी से अब इस अगले प्रश्न की जो सूची है वो मैच कीजिए आप सभी। सूची एक को दो के साथ मैच करना है आपको। तो देखिए भाई प्रश्न संख्या 110 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 110 का जो राइट आंसर होगा, ठीक है, वो होगा आपका बी, दो तीन एक चार। यानी कि कुंभा जो है वो आपके किससे संबंधित है? कुंभा जो है वो आपके किससे संबंधित है भाई? काबुल से संबंधित है। ठीक है, कुंभा काबुल से संबंधित है, इसको थोड़ा सा गलत ड्रॉ कर दिया था। कुंभा काबुल से संबंधित है। पुरुषनी जो है वो आपके किससे संबंधित है? रावी नदी से संबंधित है। और सदानीरा जो है वो आपके गंडक है और सतुद्री जो है वो आपके सतलज है। तो साथ ही यहाँ पर हमारी जो वैदिक संस्कृ वैदिक सभ्यता से संबंधित जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज थे हमने तीन पार्ट्स के अंदर क्लियर किया है। अगर आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा है और ये तीनों सीरीज आपने नहीं देखे तो आप जरूर देखिएगा। india gk के टॉपिक वाइज एमसीक्यूज आपको मैं करवा रहा हूँ। इसी बेसिस पर डेली आप चैनल के साथ जुड़ें, तैयारी करें, जिससे आगामी भर्ती परीक्षाओं की तैयारी आपके लिए बहुत अच्छी हो। इसी के साथ मैं संपत लीड आप सभी से अलविदा रहता हूं। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।